और एक बड़ा चेंज यह है, उसमें बहुत सारी इंप्रूव्मेंट कर दी गई है, यहाँ पे तगड़ी तारीफ करनी पड़ेगी, माइलेज भी इंक्रीज हुई है, आशन पानी सारा लेकर चल सकते हो आप साथ में, हेलो एवरिवन, कैसे हो आप लोग, आज हमारे साथ मे अभी Tata क्या कर रहा है, पंच प्यॉर के उपर एक रिदम पैक देरा है, उस पैक में आपको एक्स्ट्रा अड़ेट अन फीचर्स मिलते हैं, अल्मोस अन रोड बात कर रहो तो, चालिस अजार के करीब आपको एक्स्ट्रा अड़ेट मिलती है, तो आज मैं आपको वही बत पंच प्यॉर के उपर जो पंच प्यॉर रिदम पैक आरा है, उसमें आपको एक्स्रा क्या-क्या मिलता है, पंच मिना पावर भी बढ़ा है, तौक भी बढ़ा है, और इसके लबा है, माइलेज भी इंप्रूव ही और क्या-क्या चेंजिग होए है, वह मैं आपको डिटे में एक्स्प्लेइन करने वाली हूं स्टार्ट करते हैं इस की फ्रेंट प्रॉफाइल से सबसे पहले अगर आप यह वाला सफेस देखिए तो यहां पर आपको इंडिकेटर के लिए बल्ब मिलता है अन्य हां पर आपको एक बल्ब भी मिलता है अगर आप इसकी है लेंड अगर आप इसके ग्रिल पोशिन को देखोगे तो पूरा का पूरा प्यानो ब्लाक फिनिश में देखने को मिलता है जिसके ओपर टाटा का बड़ा सारा लोगों मिल जाता है और यह वाला पूरा एरिया यह भी आपको ब्लाक में ही देखने को मिलता है इस वाली एरिया में ट्राय आरो का पैटन आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आप इसकी लुक्स भी देखोंगे ना तो देखने में यह बहुत ही जादा बलकी-बलकी सी लगती है अपने साइस से जादा बड़ी लगती है देखोंगे ना तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि यह हैच बैक साइस की गाड़ी है क्योंकि अपने साइस से बहुत बड़ी लगती है देखने में और सुन्दर तो वैसी भी लगती है तो बात करते हैं इसकी साइट प्रॉफाइल के बारे में सबसे पहले ना यहां पे आपको 15 इंच का टाय साइस देखने को मिलता है और इ इसका जो और व्यम है वो भी आपको रफ ब्लैक में देखने को मिलता है जिसके उपर आपको तर्न इंडिकेटर मिल जाता है और यहां पर जो डोर दिया गया है यह भी रफ ब्लैक में ही है नीची अगर आप देखो के ना तो यह वाली जो जो लादिंग से यह बहुत यह बहुत जाते हैं तो एंट्री और एग्जिट के लिए काफी कन्विनेंट हो जाता है और इसकी ग्राउंड क्लेरंस के बारे में अगर में बात करूं तो 187 mm की ग्राउंट क्लेरेंस इसमें और गाडि कहीं भी नहीं रुकती है ना इक हट्डों अगारा में आपको प्र पास पी पास में आपको ट्राइरो पैटन देखने को मिलेगा अपको दो रिवर्स पाकिंग सेंसर्स मिल जाते हैं और बॉट अनलोग करने के यहां पर बटन मिल जाता है वरना हो चावीस अनलोग करना अच्छा नहीं लगता दन यहां पर आपको बेस वेर्येंट से पाश रिपेर किट भी मिल जाती है एंड बूट सपेस के वारे में बात करूं तो इसमें आपको 366 लीटर का बूट सपेस मिलता है जो कि इस गाड़ी के साइस के इसाब से बहुत अच्छा बूट सपेस है और यहां पर आपको दो हुक्स मिल जाते है ऐदर साइट पर तो कुछ हैं अब बढ़ार करना हुन तो आप गर सकते हैं तो कर सकते हैं तो यहां पर आपको जो आपको के बाईप कर ना बात करूं तो यहां पर आपको सबर्यूंτά के साथ ही मिलता है और यहां प़े घर बात कर देखने को मुलता है यहां पे Philippe zaple yaid यहां पर आपको मिल जाता है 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 यहां पर आपको देखें तो आपको स्पीकर मिल जाता है अब मैंने यही आपको चीज बताई थी कि रिदम पैक है तो इसमें एक्स्ट्रा चीजे मिलती है इसमें आपको 4 speakers भी added on मिल जाते हैं यहाँ पर आप देखोगे तो Twitter के लिए आपको hollow space दी गई है जिसके इंदर Twitter नहीं है और यहाँ पर ORVM की मिल जाता है और अट ओफ का बटन है अब मैं इसके गएपिट गई हुए इसके स्टेरिंग की बाद करो तो यहाँ पर आपको बहुत ही प्यार ती कट सेरी बील की गौटोल आप देख सकते हैं अगर आप लेफ्ट साइड देखोगे तो वाईपर के गंत्रों साहे दूसरे साइड को हैडल्म की कंटोल मिल जाते और यह स्टेरिंग विल हैं तेल्सकॉपिक अजस्में इसमें आपको नहीं मिलती है इसके इसमें गाड़ी में कितना फ्यूल है वह आप देख सते हैं यहां पर अगर आप देखोगे तो आपको इंजन टेपरेचर भी नजर आ रहा होगा और यहां पर आप देख सते हैं सेट और मोड के बटन दिये गए जिससे आप एड़ेज वगारा नजर आ जाएगी वैसे अगर आप देखोगे ना तो बेस वेरियंट के साब से जो इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर ना प्रीमियम लगता है पीली लाइट बगारा नहीं है वाइट लाइट से देखने में पी काफी सुन्दर लगता है अगर मैं इसकी सीच के बारे में बात करू तो यहां पर आपको आपको सबसे पहले तो सौफ्ट आपनिंग के साथ में आता है उसके इतना स्पेशियस अना भई राशे बानी थारा लेकर चल सकते हो अब साथ में आपको यहां पर यहां पर यहां पर टैबलेट होल्डर भी मिल जाता है साथ में आपको एंटेंशन टू डिटेल देखो और अगर अगर आप देखोगे न तो यहां जितनी भी वाइट फिनिश आप देख रहे हो उसके उपर आपको ट्रायर पैटन देखने को मिलेगा और यहां पे भी आपको ग्रे कलर में ब्रेश सी फिनिश देखने को मिलती है तो इसका जो इंटीर है वो काफी जादा एलिगेंट साय तो यही कुछ औडिट चेंज अगर अपने एक्स्रा पैसे श्पैंड किये तो एक तो आपको इन्फरेंविंड बिल जाता है सारे सारे कंट्रों वगठ रवर आप देख सते तो अगली बात जब तो भी आपको स्पेर पार्ट पर्चेस करने हो तो स्पेर पार्ट एक्सवर्ट बूड में को चूस करो अब एसी की बात करो तो भाई ताटा की यहां पे तगडी तारीफ करनी पड़ेगी क्यूंकि दिया तो इन्होंने मैनुवल एसी है वट देखने मे तो इसके प्यारे दिये गए कि देखने में लगता ही नहीं है सामने वाला यहीं कईगा जैसे देख लो फैन के दो देख सकते हैं आप कितने डिसेंट से हैं देखने में और तो और तो और तो पूरा पूरा स्पेस क्लोज है यहां पर थोड़ी बहुत स्टोरे स्पेस आपको 5-speed manual gearbox मिल जाता है जिसके सराउंड में आपको यहां पर प्यानो ब्लाक फिनिश देखने को मिलते हैं यहां पर आपको 12 वोट का पावर आउटलेट मिल जाता है यहां पर चाहो तो चाबी बगारा रख सकते हो यहां मतलब कुछ भी की ट्रेय है वैसे तो यह बड़ यहां पर को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती क्योंकि यह डोर पे ही रहती है अगर खुला है तो मजाल नहीं है यह बंद हो जाएगी चारो दर्वाजे बंद ही करने बढ़ें कि तब जाके बंद हो जाएगी ऐसे कोई प्राब्लम नहीं बस मैं चाहती हूं किसमें ना ओन आपको एक एक्स्टा बटन भी अड़न हो जाए यह बात करो तो यहां पर आपको एक नॉर्म दिया गया है चोटे साइस का तो अभी मैं बैट गई हूं पंच के रियर कबिन में अगर स्पेस की बात करों तो डिसें स्पेस के साथ में गाड़ी आती है नी रूम आप देख अल्मोस्ट फ्लैट सा है तो तो तीन लोग अराम से पैर रख सकते हैं पैर रखने में दिककत नहीं हाएगी और यहां पर आपको कोई आमरेस वगारा नहीं मिलता और जो हेड्रेस दिये गए है दोनों ही इंटेग्रेटेड और तीसरा हेडरस तो वैसे भी आपको नहीं मि कोई सेंटल लोकिंग वगरारा इसमें नहीं मिलती बस ताटा के लोगों के साथ में आपको दोचाविया मिलती है अगर आपको सेंटल लोकिंग वगरा चाहिए तो आप टाटा से अनसेसरी पर चेस कर सकते हैं इसमेरा 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर इंजन आता और बहुत सारी आपको सेंटल लीटर कर दी गई है पहले तो प्रॉब्लम की इंप्रूव किया गया उसके साथ साथ पावर टॉक दोने इंप्रूव हो हैं पावर की बात करूँ तो पहले ना इसमें 83 भीएच्प इंच पावर आती थी अब 85 भीएच्प की पावर आती है और चॉक की बात पारबड़ी है, दो न्यूतिमीटर का टॉक बढ़ा है, और दो किलोमेटर पर लीटर की मालेज भी इंक्रीज हुई है, और इतना ही नहीं है, इसकी वारेंटी भी इंक्रीज होई है, तो यह था पंच प्योर का रिदम पैक, अब रिदम पैक पर चेस कर रहे हो, तो एप्रो कि आप अपनी गाड़ी भाहर खुलवाओ, तो मेरे साब से एक अच्छा उप्शन है, क्योंकि आप गाड़ी निकालोगे, तो आप गाने सुन सकते हो, अधर वाइस अगर आपको कमपनी से काम पसंद है, तो डेफिनिटली इसको चूज करो, लेकिन अगर आपको लगता है कि आप अपनी गाड़ी भाहर से मॉडिफाय करवाना चाहते हो, या आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है अपनी गाड़ी खुलवाने में, तो फिर इसका प्योर वेडियेंट आप चूज कर सकते हो, क्योंकि अगर वहाँ पे आप 40,000 के करीब स्पेंड करोगे, और आफ्टर